अब हमारे एक और मेहमान भी जुड़ गए हैं हमारे साथ, Amartya Singh, senior vice president equity commodity and currency Angel One के। स्वागत है आपका अमर। और व्हाट्सएप पर एक सवाल है हमारे दर्शक का, अंकुश, और अंकुश कह रहे हैं कि इन्होंने वेदांता में खरीदारी कर रखी है अमर, 293.83 इनकी बाइंग प्राइस है, तो बढ़िया बाइंग प्राइस, और ये बैठे भी हैं मुनाफे में, 484.3 का फिलहाल यहाँ पे रेट भी चल रहा है। तो कुछ महीनों पुरानी खरीद लग रही है इनकी, लेकिन और कितना नज़रिया आप इनको देंगे रुकने का? जो मुनाफे में बैठे हैं, क्या मुनाफा थोड़ा सा बुक किया जा सकता है?
देखिए, मैं वेदांता के बारे में बात करूं तो वेदांता और बेसिकली जितने भी मेटल स्टॉक्स हैं उनमें बहुत अच्छी खासी तेजी हम लोगों ने देखी और उसके पीछे जो है वो ये भी था कि चाइनीज रिवाइवल की भी बात हो रही थी, चाइनीज स्टिमुलस पैकेज की बात हो रही थी और मेटल्स के जो प्राइसेस हैं उनमें भी एक बहुत अच्छी तेजी हम लोगों ने देखी। हालांकि उसके बाद जो है मेटल प्राइसेस में हम लोगों ने एक करेक्शन देखा और वो उसका एक इफेक्ट हमें जितने भी मेटल स्टॉक्स हैं, because basically Hindalco ये वेदांता जो है वो नॉन फेरस मेटल्स में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन अभी एक अच्छी तेजी देखने को मिल रही है। इस हफ्ते स्टॉक 7.5% ऊपर है। यदि फंडामेंटली भी मैं बोलूँ तो अभी फिलहाल वो पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं कुछ समय के लिए। यदि ये <clears throat> 450 के नीचे ट्रेड करना शुरू करता है then we can say कि intermediate term trend has change, otherwise he can hold on to his position. और इसका जो ऑल टाइम हाई था वो करीब 500, 506, 7 का था, तो उसके ऊपर सस्टेन करता है then you can witness some further rally. But मेरी ये सलाह रहेगी कि he should have his stops close for profit booking.
ये है नजरिया आपके स्टॉक पे। फटाफट से अगले कॉलर को जोड़ते हैं। अमित शर्मा हमारे साथ हैं कुरुक्षेत्र हरियाणा से। अमित जी नमस्कार, पूछिए किस स्टॉक पे आपका सवाल है?
नमस्कार जी। मेरा सवाल दो शेयरों के लिए है। Number 1 is Hind Copper. Hind Copper मेरे पास 550 क्वांटिटी है और बट ये काफ़ी टॉप रेट्स पे मैं फंस गया हूँ। 386 के आसपास, 386 पे मैंने खरीदे थे 550 क्वांटिटी, बट तब से ही ये शेयर नीचे नीचे ही जा रहा था, अभी 338 पर है।
ठीक है, ठीक है,
तो इसको मैं एग्जिट करूं या अभी वेट करूं रिकवर कर जाए ये?
ठीक है। चलिए, तो हिंदुस्तान कॉपर पे सवाल है अमित का, और मैं आना चाहूँगा बोस साहब आपके पास। इन्होंने जो बाइंग की हुई है वो 386 रुपए के आसपास की हुई है। सवाल इनका सीधा है कि जिस तरह से दबाव है स्टॉक में, क्या निकल जाना बेहतर है या थोड़ा और धैर्य का परिचय देना होगा?
ये वीकली चार्ट के अनुसार इसमें ऑलरेडी जो बॉटम बनना था, वीकली चार्ट में एक हैमर लाइन बना था 7-8 हफ्ता बाद पहले, वो जब 280 के आसपास भी मतलब पहुंच गया था, तो अभी तो मैं ये कहूँगा कि इसका रिकवरी ऑलरेडी चालू हो चुका है, तो अभी उसको मैं बने रहने के लिए सलाह दूंगा। और मेरा अभी के लिए जो प्राइस ऑलरेडी हासिल किया है तो आप 298 पे स्टॉप लॉस लगाइए। आपकी ऊपर का लेवल अगर आपके धैर्य है तो वहाँ पे पहुंच जाएगा, उससे आगे भी चलेगा। और देखिए, हिंदुस्तान कॉपर बोलिए, वेदांत बोलिए, ये जो मेटल स्टॉक्स है इसमें अभी लंबी अवधि का नजरिया लेंगे तो आगे जाके 4-5 सालों में सब जगह पे अच्छी मुनाफा, स्पेशली बेस मेटल्स में अच्छी मुनाफा मिलने का संभावना दिख रहा है। वो फंडामेंटली मैं और जेरेमी ग्रांथम जीएमओ का, उनका कहना है कि अभी यहाँ पे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ है और लेकिन ज़रूरत बहुत ज़्यादा आगे जाके होगी, तो इसमें आप लंबी अवधि के लिए भी बने रह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं।
के लिए बने रहने की सलाह हिंदुस्तान कॉपर पर, और इसी के साथ हमने वेदांता पर भी कुछ समय पहले चर्चा की, तो कई सारे मेटल स्टॉक्स पर बातचीत की।